हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे एक बहुत ही ज़्यादा यूनिक सा नाश्ता जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये हमने सूजी और फूलगोभी से ये नाश्ता हमने बना के तैयार किया है। तो चलो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, मैंने ले लिया है एक चॉपर और उसमें डाल दिए हैं थोड़े से फूल गोभी के कट करके और दो प्याज को रफली चॉप करके इसमें डाल लिया है। तो बस अब हम चॉपर को चला के इसको अच्छे से बिल्कुल फाइन चॉप कर लेंगे। आ, आप चाहो तो इसको कद्दूकस से भी ग्रेट कर सकते हो, क्योंकि हमें इसको बिल्कुल मिक्सी में पतला ग्राइंड नहीं करना है। हमें इसके चंक्स जो हैं प्याज और गोभी के हमारे नाश्ते में आने चाहिए। तो बस जो हमारा मिश्रण है वो अच्छे से चॉप हो गया है। तो बस अब मैंने गैस पर दिया एक पैन, पैन में डाला है एक चम्मच कुकिंग ऑयल। तो बस जैसे ही तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा इसमें हम अपनी चॉप की हुई फूल गोभी और जो प्याज है उसको डाल देंगे। तो देख लीजिए किस टाइप का टेक्सचर है हमारे फूल गोभी और प्याज का। इसी तरीके से आपको रखना है। तो बस अब हम इसको हाई हाई फ्लेम पे अच्छे से सौटे कर लेंगे। तो लगातार चलाते हुए हम इसको भुनेंगे ताकि जो सब्जियां हैं उनका कच्चापन निकल जाए और उनका जो क्रंच है वो भी बरकरार रहे। तो इसलिए हमें इसको हाई फ्लेम पे ही भूनना है। तो बस जैसे ही हमारी सब्जियां थोड़ी भुन जाएं इसमें हम ऐड कर देंगे अपने मसाले। इसमें जाएगा लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक और इन सब चीज़ों को अच्छे से एक बार सब्जी में मिक्स कर देंगे। तो जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएंगी तो इसमें डालेंगे हम एक पिंच हींग और आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और थोड़ी सी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने से इसमें खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी। तो बस सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो इसमें हम डालेंगे अब एक गिलास पानी और एक गिलास पानी डालने के बाद हम इसको अच्छे से उबलने देंगे जब तक जो पानी है हमारा उसमें एक अच्छा खासा बॉयल ना आ जाए। तो फ्रेंड्स, जब तक इसमें आ रहा है बॉयल, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो बस अब हमने इसमें डाल दिया है बहुत सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जो हमारे नाश्ते का टेस्ट ही नहीं बल्कि उसको देखने में भी सुंदर बनाएगा। तो फ्रेंड्स, इसमें अच्छा खासा उबाल आ गया है। तो जैसे ही अच्छे से उबल जाएगा तो उबलने से क्या होगा कि जो सब्जियां हैं वो भी अच्छे से कुक हो जाएंगी और उनका कच्चापन पूरी तरह से निकल जाएगा। तो पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी कटोरी सूजी की। तो जी हाँ फ्रेंड्स, हम ये सूजी से बनाने वाले हैं नाश्ता जो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होगा। तो बस सूजी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये एक डो की फॉर्म में आ जाएगा, क्योंकि सूजी जो है सारा पानी ऑब्जर्व कर लेगी और सूजी अच्छे से फूल जाएगी। तो इसको बस अच्छे से एक बार मिक्स करने के बाद इसको हम रख देंगे रेस्ट पे।
और इसको इस तरीके से फैला के ठंडा होने देंगे। तो जैसे ही हमारा मिश्रण ये ठंडा हो जाएगा, हम अपने हाथों को करेंगे थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस। तो ऑयल से ग्रीस करने के बाद हम इसको एक बार दोबारा से अच्छे से मसल लेंगे और इसको एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। तो इसमें हमने सूजी की मात्रा थोड़ी कम रखी है ताकि जो सब्जियों का क्रंच है वो हमारे नाश्ते में आए और उसमें जो सब्जियों का टेस्ट और फ्लेवर है वो कहीं खो ना जाए। तो इसलिए हमें इसमें सूजी की मात्रा थोड़ी कम ही रखनी है और जिससे सब्जियों का क्रंच जो है वो बरकरार रहे। तो बस अब हाथों को थोड़ा ग्रीस करके इस नाश्ते को आप अपनी मनचाही शेप में बना सकते हैं। तो मैं इनको एक टिक्कियों की शेप दे रही हूँ, जिस तरीके से वीडियो में दिखाया गया है। तो उसी तरीके से आप भी इजीली इसकी टिक्कियाँ बना के तैयार कर सकते हो। और जब भी कोई आपके यहाँ मेहमान आए तो आप इस डो को एक बार तैयार करके सुबह भी रख सकते हो, अगर आपको पता है कि कोई guest आने वाला है। और इसको आप टिक्कियाँ बना के आप एक बार इन, इनको फ्रिज में रख दीजिए और फ्रिज में रखने के बाद जैसे ही कोई guest आता है आप इनको तुरंत फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। तो ये यकीन मानिए इतना टेस्टी ये नाश्ता बन के तैयार होता है कि मेहमान भी आपसे पूछेंगे कि आपने ये किस तरह से बनाया। तो बस टिक्कियाँ हमारी बनके तैयार हैं। तो मैंने रख दिया है गैस पे पैन, पैन में डाला कुकिंग ऑयल। तो जैसे ऑयल गर्म हो गया था तो उसमें मैंने अपनी सारी जो टिक्कियाँ भी बनाई था फर्स्ट बैच उसको हमने इसमें डाल दिया है। तो देख लीजिए कितनी टेस्टी जो है हमारी टिक्कियाँ इसमें फ्राई हो रही हैं। बहुत कम ऑयल ये एब्जॉर्ब करेंगी और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी ये ऊपर से बन के तैयार होंगी और अंदर से उतनी ही ज़्यादा सॉफ्ट होंगी। तो एक बैच हमारा बन के तैयार है, तो दूसरा बैच डाल दिया है। तो अब मैंने टिक्की का साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लिया है। तो देख लीजिए कितनी टेस्टी हमारी जो ये टिक्कियाँ बन के तैयार होंगी और ये बहुत ज़्यादा आसान है बनानी। और जब भी कोई मेहमान आए आप उनको ये सर्व कर सकते हो। और ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक और healthy nashta है। अगर आप इस तरीके से नाश्ता घर पे बना के खिलाओगे तो आपको मार्केट से नाश्ता लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक साइड से जैसे ही सिक गई, दूसरी साइड से भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहो जिस तरह से आप इसको, इसका कलर पसंद करते हो उस तरीके से आप इसको फ्राई करके निकाल सकते हो। तो देख लीजिए कितनी टेस्टी हमारी जो है टिक्कियाँ बनके तैयार हुई हैं। तो इसी तरीके से एक बैच और है मेरे पास, उसको भी अच्छे से फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए ये आपको इतनी ज़्यादा टेस्टी लगेंगी कि आप रोज़ रोज़ यही बना के खाना शुरू कर दोगे। और इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है।
तो बस ये भी अच्छे से एक साइड से फ्राई हो गई हैं, तो दूसरी साइड से भी हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जो आपको मनपसंद कलर चाहिए उतना आप इसको फ्राई कर सकते हो। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, कितनी टेस्टी हमारी जो है ये टिक्कियाँ बनके तैयार हुई हैं। आप इसको सॉस के साथ, ग्रीन चटनी के साथ कैसे भी सर्व कर सकते हो। और अगर आप चाहो तो इसको जैसे हम आलू टिक्की को दही और इमली की चटनी के साथ सर्व कर सक करते हैं, उस तरीके से भी आप इसको सर्व कर सकते हो। यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुई हैं और बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी आपको। तो चलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो करेंगे यहीं पे एंड, मिलेंगे फिर एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.